ओब जन्ती, खुश रहना, सदा खुश रहना, ये हम ब्रहम्मन आत्माओं की एक परतक्स प्राप्ती है, यद्पी, संसाथ ऐसी स्थिती में पहुँच गया है, कि बहुत मनुस्यों को यहां खुश रहना कठिक होता जा रहा है, फिर भी, जिनके पार संबोन ग्यान है, जिनकी पालना स्वयम भगवान ने की है, जिनका भविश से उनके सामने बिल्कुली स्पस्थ है, और जो ग्यान और योग के वल्द से बहुत सत्ति साली बन चुके हैं, उन्हें तो सदा खुश रहना ही चाहिए, ब्रगवान भी जब अपने बच्चों को बहुत खुश देखता है, तो वो भी बहुत हर्सित होता है, और उसने कह दिया, कि सदा जो बच्चे सदा खुश रहते हैं, वो तो मेरे सम्मुख रहते हैं, नैनों में समाई रहते हैं, तो जैसे लोकिक बाप अपने बच्चों को बहुत प्यार करता है, वैसे हमारा सुप्रिम फादर हम सभी को अपने नैनों में समाई रखना चाहता है, अर्थात वो बहुत हमें याद करता है, बहुत प्यार करता है, एवल हम सदा खुश रहें, कैसे रहेंगे हम खुश, चेक करेंगे सुक्स्म रूप से कौन सी भात मेरी खुशी को चीनती है, किसी नजदी की व्यक्ति के वचन, उसका व्यभार, उसकी इंसल्टिंग नेचर, जो हमेशा कड़वा बोलता रहे, वो मेरी खुशी चीन ले जाते हैं, या जो मैं चाहता हूँ, चाहती हूँ, वो नहीं होता है, तब मेरी खुशी चली जाती है, हमने कोई target रखाया, उसमें हम सफल नहीं हुए, तब हमारी खुशी चली जाती है, या हमारे साथ ही अच्छा काम नहीं कड़ते, बार बार काम विगारते हैं, हमें गुसा आ जाता है और हमारी खुशी चली जाती है, या दूसरों को देखकर, पर चिंचन करके, दूसरों के अवगुन देखकर, हमारी खुशी नस्ठ हो जाती है, चेक करेंगे, अवगुन देखा और खुशी नस्थुई यही सक्थ है अवगुन दूसरे के मुक्सान हमारा ये कौन से वो धिवानी जिसके अवगुन है वो जाने हम तो केवल उने सुभावनाएं देंगे हम उनको अपने चित पे रख लें उसका चिंतन करने लगें तो वो अवगुन वो तूटिया हमारे अंदर भी आने लगेंगी और हमारा मन भी बहुत नेगेटिव होकर करस्ट अनुभाव करेगा तो हम अपने को पहले तो ऐसा करें कि जो ये बाते होती हैं इनका इफेक्ट हमारे ऊपर न हो कम से कम हो इतना कम हो कि जैसे पानी पर लकीर और जल्दी ही वो समाथ हो जाए इसके लिए बहुत आवस्चक है स्वयम में ज्ञान का बल भरना स्वयम को बहुत इस्वरिये नसे में रखना स्वमान के स्वेश्ट अभ्यास करते रहना एकडिरी होने की प्रेक्टिस करते रहना या बाबा से बाते करते रहना इनसे हम स्वयम को इतना आनंदित और भगोर अनुभव करते हैं कि लोगों की बाते हमें बहुत शोती लगती हैं कोई हमारा अपमान करता है तो हमें ख्याल रहता है हमें याद रहता है जो स्वमांधारी हैं जो योगी हैं उनका तो अपमान होता ही नहीं हमें बाबा का महवा की याद रहेगा बच्चे तुम मनुस्यों का मान लेकर क्या करोगे तुम्हें तो स्वयम भगवान मान दे रहा है तो हम सभी अपने को भरपूर आत्मा बनाएं जान का बल अपने अंदर इतना ले आएं कि हर बात को जान की पॉइंट याद करके समाप्त कर दें हलका कर दें तो आज हम याद रखेंगे मैं बहुत बहुत खुष नसीब हूँ मेरे जैसा खुष नसीब कोई नहीं और हम क्योंकि विश्व के आधार मोड़त हैं इसलिए यदि मैं बहुत खुष हूँ तो सारा संसार खुष है संसार में खुषी की लेर फैलाती है हमारी आंतरिक खुषी और जिने भगवान से सर्वत सुप्राप्ती हुई हो वो तो सदा खुष रहेंगे ही तो आज बावा से बाते करते रहेंगे और अपनी खुषियों को बढ़ाती रहेंगे ओम शांती